सभी महानुभावों को सादर जय जिनेंद्र। और आज हम 107 नंबर के श्लोक को पढ़ने जा रहे हैं और इस श्लोक में बताया गया है कि उपवास के दिन हमारा क्या कर्तव्य होता है, हमारा क्या कर्तव्य है, हमें क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर कुछ त्यागने योग्य बातों का उल्लेख किया गया है, है ना, कि हमें किन चीज़ों को छोड़ देना चाहिए उपवास के दिन। तो चलिए पहले श्लोक का उच्चारण कर लेते हैं। पंचानाम पापाना, पापा नाम ही है लेकिन अभी हम पढ़ते समय पापा ना ना तक पढ़ेंगे। पंचाना पापाना मलंक्रियारंभ गंध पुष्पाणाम, मलंक्रियारंभ गंध पुष्पाणाम, ठीक है। स्ना स्नानांजनस्या, स्नानांजनस्या, इसको ध्यान से पढ़ें। स्नानांजनस्या, फिर ना आगे पढ़ेंगे, नामुपवासे परिहृतिम कुर्यात्। स्नानांजनस्या नामुपवासे परिहृतिम कुर्यात्, ठीक है। तो नस्या तक पढ़ेंगे, फिर नाम उपवासे परिहृतिम कुर्यात्, ये तो पूरा कैसे पढ़ेंगे? पंचानाम पापाना मलंक्रियारंभ गंध पुष्पाणाम स्नानांजनस्या नामुपवासे परिहृतिम कुर्यात्। ओके, क्या कह रहे हैं कि पंचानाम पांच, पापा नाम, अब यहाँ पापा नाम पढ़ेंगे क्योंकि ये माँ को अपन ले लेंगे और माँ अलग करेंगे तो आ बचेगा वहाँ पर, हलंत ह्रस्व आ, छोटा आ बचेगा और हलंत माँ को पापा नाम के साथ जोड़ करके पापा नाम बना देंगे, ठीक है। तो पंचानाम पापानाम, पांच पापों का त्याग। उपवास के दिन पांचों प्रकार के जो पाप है, हिंसा, झूठ, चोरी, कुशील, परिग्रह, उन सबका त्याग करते हैं। अलंक्रिया अर्थात अलंकार, आभूषण इत्यादि जो शोभादायक वस्तुएं हैं उनको पहनने का त्याग, है ना, आभूषणों का त्याग। आरंभ, आरंभ का त्याग, आरंभ करने मतलब कि कोई भी व्यापार धंधा या फिर घर गृहस्थी के काम धाम उस दिन नहीं करेंगे। और उपवास है, भोजन इत्यादि बनाना नहीं है तो रसोई का काम भी कुछ भी नहीं होगा, इसलिए आरंभ का त्याग। गंध पुष्पाणाम, सुगंधित द्रव्य या पुष्प आदि का भी त्याग करेंगे। अब आप कहेंगे यह त्याग नहीं लिखा है तो त्याग नीचे लिखा हुआ है, हम आपको बताते जा रहे हैं एक तरफ से। और स्नानम, स्नान का भी त्याग हो जाता है। यदि निर्जल उपवास करना है तो स्नान करने का भी त्याग कर सकते हैं। अंजन, यहाँ से स्नान बढ़ाना है तो यहाँ से अंजन निकलेगा, अंजन। और नस्यानाम, यहाँ मुपवासे जो लिखा है, मुपवासे में से माँ आधा निकल करके इस ना के साथ जुड़ जाएगा तो नस्या नाम बनेगा और उपवासे इधर हो जाएगा। तो स्नान, अंजन और नस्या नाम। स्नान अर्थात स्नान करना उसका त्याग, अंजन अर्थात जो काजल इत्यादि लगाते हैं उसका त्याग, और नस्य, नस्य बोलते हैं जो नाक में द्रव्य डाली जाती है, कोई सुगंधित वस्तु भी हो सकती है या फिर जो नस्य एक औषधि के प्रकार में भी यूज होता है, उपयोग होता है, तो वो नस्य कहलाता है। तो दवाई के रूप में, औषधि के रूप में होता है ये। तो उसका भी उपवासे, उपवास में अर्थात उपवास के दिन में परिहृतिम कुर्यात, परिहृतिम अर्थात परित्याग कुर्यात करना चाहिए। ठीक, ये आ गया। तो अब इसको पहले ले लीजिए। उपवास के समय हमें इन सब चीज़ों का परित्याग करना चाहिए। किन किन चीज़ों का? पांचों पापों का, आभूषण का, आरंभ का, गंध पुष्पाणाम सुगंधित द्रव्य या पुष्पादि का, स्नान करने का, अंजन अर्थात आँख में काजल सुरमा आदि लगाने का, नस्य डालने का उपवास के दिन त्याग करना चाहिए। तो यही इस श्लोक में बताया गया है। ठीक है, तो विशेषार्थ को पढ़ लेते हैं <clears throat> कि उपवास का मूल उद्देश्य कषाय, विषय और आहार का त्याग करना है। उपवास क्यों किया जाता है? कषाय का त्याग करें, मतलब कषाय ना हो, विषय भोग जो है उनका त्याग हो, आहार का त्याग हो। जिसमें मात्र आहार का त्याग किया जाता है और कषाय और विषयों अर्थात स्पर्शन आदि जो पंच इंद्रियों के विषयों का त्याग नहीं किया जाता है, वह उपवास नहीं कहलाता, किंतु लंघन कहलाता है। यदि कोई सोचे कि हम केवल चारों प्रकार के आहार जल का त्याग कर दें, चार प्रकार के आहार का त्याग करके और विषयों का और कषाय का त्याग ना करें, तो फिर वो उपवास ना कहला करके वो उपवास नहीं होगा, बल्कि क्या होगा, लंघन कहलाएगा। ठीक है, लंघन करना, इसे लंघन कहते हैं, जब बिना खाए पिए रहना, क्योंकि हम उस समय कषायों का त्याग नहीं कर रहे हैं तो वो व्रत कहलाएगा ही नहीं, लंघन हो जाएगा, तो लंघन कहलाता है। इसी उद्देश्य को चरितार्थ करने के लिए आचार्यों ने उपवास के दिन ना करने योग्य कार्यों का निर्देश किया है।
है ना, कि ये कार्य नहीं करना चाहिए। ना करने योग्य कार्यों में स्नान का भी निषेध बताया है। सो यहाँ पर स्नान शब्द से तेल तथा उद्वर्तन आदि लगाकर किए जाने वाले विशिष्ट स्नान का त्याग समझना चाहिए। क्योंकि यदि गृहस्थ हैं तो हमारे अन्य कार्यों में हमारे वस्त्र या फिर शरीर अशुद्ध होते रहते हैं। तो यहाँ पर स्नान का मतलब देखिए टीका में जो बताया है वो ये है कि विशिष्ट स्नान अर्थात साबुन, शैम्पू या फिर अन्य जिन वस्तुओं को लगा करके हम स्नान करते हैं प्रतिदिन, उनका त्याग करके और साधारण जल के द्वारा ही स्नान करना, ये स्नान कर सकते हैं। विशिष्ट स्नान उस दिन ना करें। तो सीधी बात है कि साबुन, तेल इत्यादि का त्याग करके स्नान करें, शैम्पू आदि का। तो शुद्ध प्रासुक जल से किए गए साधारण स्नान का निषेध नहीं है, क्योंकि उसके बिना जिनेंद्र भगवान का अभिषेक तथा पूजन आदि की क्रिया नहीं हो सकती। ठीक है, तो श्लोक में जिन कार्यों के ना करने के लिए आचार्य ने निर्देश किया है वे उपलक्षण मात्र हैं, अर्थात एक निर्देश मात्र है। इसलिए रागवर्धक गीत, नृत्य आदि का भी उस दिन त्याग करना चाहिए, सिद्ध होता है। कहने का तात्पर्य है कि आप उस दिन टीवी का भी त्याग करें, इंटरनेट चलाने का त्याग करें, हो सके तो मोबाइल जलाने का त्याग करें। यदि ज़्यादा ज़रूरी है तो आप केवल कॉल अटेंड करें, इंटरनेट का त्याग कर दें, तो अपने आप व्हाट्सएप, फेसबुक, यूट्यूब इत्यादि का त्याग हो जाएगा। तो ये सब आज के समय में हमें परिप्रेक्ष्य में समझना पड़ेगा कि उपवास के दिन हमें इन सब का भी त्याग करना होगा, अन्यथा वो सही मायने में उपवास रह नहीं जाएगा, क्योंकि इन सब के चलाने से कहीं ना कहीं से हमारे अंदर जो विषय वासनाएं हैं वो तो सब उत्पन्न होने लगते हैं, राग द्वेष आदि। ठीक है, तो ये अपन ने एक श्लोक पढ़ा। अगला श्लोक हम पढ़ते हैं। इस श्लोक में 108 नंबर के श्लोक में ये बताया गया है कि उस दिन हमें करना क्या क्या है, है ना। अभी जो हमने पढ़ा श्लोक उसमें ये बताया कि क्या नहीं करना है, किस चीज़ का त्याग करना है। अब इसमें पढ़ेंगे कि उस दिन हमें क्या क्या करना चाहिए विशिष्ट रूप से, तो उसका भी उच्चारण कर लेते हैं। धर्मामृतम सतृष्णः श्रवणाभ्याम पिबतु पाययेद्वान्यान। एक एक शब्द पढ़ लेते हैं। धर्मामृतम सतृष्णः सतृष्णः श्रवणाभ्याम पिबतु पाययेद्वान्यान पाययेद्वान्यान। ज्ञानध्यान परो वा ज्ञानध्यान परो वा भवतूपवसन्नतन्द्रालुः। इसको ध्यान से पढ़ लें।
उपवसन्न तंद्रालु। ठीक है, अभी हम इसको तोड़ के बताएंगे, पहले एक बार पूरा उच्चारण कर लें। धर्मामृतम सतृष्णः श्रवणाभ्याम पिबतु पाययेद्वान्यान् ध्यान ज्ञान ध्यान परो वा भवतु वसन्न तंद्रालुः। तो क्या क्या करना है हमें, तो कहते हैं देखिए ये यहाँ पर अब इसको तोड़ के हम बता देते क्योंकि एक शब्द को हमें पहले लेना पड़ेगा। भवतु मतलब हो, है ना। फिर यहाँ पर वह तू बड़ी है तो यहाँ से निकलेगा उपवसन, उपवसन अर्थात उपवास करने वाला या उपवास करता हुआ जो व्यक्ति है वह, और भवतु ये दोनों उ मिलकर के दीर्घ हो गया। तो उपवास करता हुआ व्यक्ति, और यहाँ पर निकलेगा अतंद्रालु अर्थात आलस्य रहित होकर के। तंद्रा बोलते हैं आलस्य को, प्रमाद को। तो अतंद्रालु प्रमाद रहित या आलस्य रहित होकर के उपवास करने वाला व्यक्ति धर्मामृतम सतृष्णः, सतृष्णः अर्थात तृष्णा सहित होकर के। अब यहाँ पर तृष्णा विषय भोगों की नहीं, यहाँ पर ज्ञान की तृष्णा, तृष्णा मतलब इच्छा, सतृष्णा इच्छा सहित होकर के उत्कंठित भाव से धर्मामृतम धर्म रूपी अमृत को श्रवणाभ्याम श्रवण कान, तो श्रवणाभ्याम कानों के द्वारा पिबतु पिए, है ना। जो उपवास करने वाला व्यक्ति है वह आलस्य रहित होकर के, प्रमादी ना होकर के और इच्छापूर्वक, उत्कंठापूर्वक, उत्साहपूर्वक धर्म रूपी अमृत को अपने कानों से पिए और पायेद्वान्यान और अन्य लोगों को, यहाँ पर पाययेत अर्थात पिलाए, किसको, वा, यहाँ पर वा निकलेगा और निकलेगा अन्यान अर्थात दूसरों को, दूसरों को पिलाए, स्वयं पिए और दूसरों को भी पिलाए। क्या? धर्म रूपी अमृत को। कैसे? श्रवणाभ्याम अर्थात कानों से। इस प्रकार ज्ञान ध्यान परोबा भवतु, इस प्रकार से वह ज्ञान और ध्यान परः भवतु, ज्ञान और ध्यान में तत्पर रहे। भवतु मतलब होवे, ज्ञान और ध्यान में तत्पर होवे। कौन? उपवसन, उपवास करने वाला वह व्यक्ति। ठीक है, तो कहने का तात्पर्य है कि जिस दिन आपका उपवास है उस दिन बाकी सारे कार्यों को छोड़ करके और इच्छा सहित उत्कंठा सहित उत्साह पूर्वक धर्म रूपी अमृत को स्वयं को पिलाए, स्वयं पिए, अर्थात आगम आदि का स्वा, आगम का स्वाध्याय करे, शास्त्रों का पठन पाठन करे, दूसरों को ज्ञान की बातें बताए या फिर स्वाध्याय कराए। तो इस प्रकार से ज्ञान में ही लीन होकर के वह अपने समय को व्यतीत करे, ये कहने का तात्पर्य यहाँ पर है। इसको थोड़ा सा और विशेष अर्थ देख लेते हैं। कहते हैं कि उपवास के पूर्व दिन में, अर्थात उपवास के पहले, एक दिन पहले मध्याह्न का भोजन करने के बाद उपवास का नियम लेकर, देखो अब यहाँ पर सही डिटेल में आया है, एक दिन पहले दोपहर का भोजन करने के बाद तुरंत अगले दिन का उपवास का नियम ले लेगा और सब प्रकार के आरंभ का त्याग कर देगा। अब दोपहर का भोजन करके ही त्याग हो जाएगा सब कुछ का, शाम को भोजन पानी बंद। यहाँ तक कि शरीर आदि में भी ममत्व भाव नहीं रखना, शरीर भी मेरा है ये भी छोड़ देना। एकांत वसतिका में जाकर समस्त पाप पूर्ण योग का त्याग करे, सभी पाप रूप जो क्रियाएं हैं अपने मन वचन काय की, उनका त्याग करे और समस्त इंद्रियों के विषयों से निवृत्त हो मनोगुप्ति, वचन गुप्ति और काय गुप्ति का पालन करता हुआ रहे, है ना। मन वचन काय की गुप्तियों को मतलब बिल्कुल संकुचित करके कोई काम नहीं करना मन वचन काय से, ऐसा धर्म ध्यान में लीन होता हुआ दिन का शेष भाग व्यतीत करे। एक दिन पहले की बात है। फिर संध्याकालीन सामायिक कर स्वाध्याय से निद्रा को जीतता हुआ पवित्र संस्तर पर रात्रि को व्यतीत करे। शाम को सामायिक करे, फिर स्वाध्याय करे। ऐसा नहीं कि शाम ही से सो जाओ, नहीं, स्वा निद्रा को जीतना है। फिर पवित्र संस्तर मतलब पत्थर, अब यहाँ पर पत्थर कहा है कि पत्थर पर सो, तो पत्थर नहीं सही तो चटाई पे तो सो कम से कम, रजाई गद्दे का त्याग करो। उपवास के दिन प्रातः काल उठकर प्रातः कालीन, अब अगले दिन उपवास है तो सुबह से उठो प्रातः काल और सामायिक आदि क्रियाओं को करके प्रासुक द्रव्य से जिनेंद्र भगवान की पूजा करे। तदनंतर इसके बाद स्वाध्याय और ध्यान के द्वारा समस्त दिन रात्रि और तृतीय दिन के अर्धभाग को व्यतीत करे। ठीक है, अब उस दिन चारों प्रकार के आहार जल का त्याग है तो पूरा दिन और रात्रि और जो अगला फिर तीसरा दिन आएगा उसके आधे भाग को व्यतीत करे शांति से, बिल्कुल धर्म ध्यान करते हुए। इस प्रकार समस्त पाप कार्यों से मृद हो निवृत्त होकर जो सोलह पहरों का व्यतीत करता है उसके पूर्ण अहिंसा व्रत होता है। ये कहलाएगा अहिंसा व्रत उसका। देशव्रती श्रावकों के भोगो भोग मूलक ही स्थावर जीवों की हिंसा होती है, है ना। परंतु उपवास के दिन भोग और उपभोग का त्याग हो चुकता है। अब चूंकि हम खाने पीने की चीज़ें उपयोग करते हैं, इधर उधर के काम धंधे करते हैं, इसलिए स्थावर जीवों की हिंसा होती है।
भोजन आदि बनाने में या खाने में हर जगह, लेकिन उस दिन हम सब चीज़ का त्याग कर देते हैं तो वो स्थावर जीवों की हिंसा का भी त्याग हो जाता है है ना। तो इसलिए हिंसा का अंश भी उनके नहीं होता। वचन गुप्ति होने से असत्य पाप से निवृत्त हो जाते हैं। वचन गुप्ति के कारण से बोलेंगे नहीं कुछ तो बात खत्म है, असत्य का भी त्याग। और सब प्रकार की वस्तुओं के ग्रहण का अभाव होने से चोरी से निवृत्ति हो जाती है, क्योंकि हमने सब चीज़ का त्याग कर दिया है। मैथुन का त्याग होने से अब ब्रह्म पाप से निवृत्ति हो जाती है, कुशील का त्याग। और शरीर में जब मूर्छा या ममता भाव रहित, जब हम ममत्व भाव परिणाम का त्याग कर देते हैं, तब परिग्रह से निवृत्ति स्वतः सिद्ध हो जाती है, है ना। इस प्रकार समस्त हिंसादि पापों से रहित वह प्रोषधोपवास करने वाला व्यक्ति उपचार से महाव्रती अवस्था को प्राप्त होता है, परंतु प्रत्याख्यानावरण नाम का चरित्र मोह का उदय रहने के कारण वह संयम के स्थान को प्राप्त नहीं होता। अब चूंकि प्रत्याख्यानावरण कर्म का उदय रहता है, इसलिए वह संयमी नहीं कहलाता है, संयम स्थान को ग्रहण नहीं कर पाता है। बाकी उसके सभी प्रकार के पांचों जो पाप हैं उनका त्याग हो चुका है, है ना। तो इस प्रकार से हमें उपवास के दिन क्या करना है क्या नहीं करना है, इसको ध्यान में रख करके उपवास करना चाहिए। चलिए आज की कक्षा को यहीं पर समाप्त करते हैं। जय जिनेंद्र।